इन दौर में एक बार फिर गुरु शिशक का रिष्टा तार-तार हो गया जहां से इस यूनिवसिटी में सिक्षकों को बहारी छात्रों ने जम कर पीटा जिसका विरोध अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वीडियो में आप देख सकते हैं कि सिक्षक और स्टाफ पर कुछ चात्र हमला करते दिखाईते रहे हैं वहीं इस घटना को लेकर सेज यूनिवसिटी के स्टाफ द्वारा तेजाची नगर थाने पर न्याय की गुहार भी लगाई गई जिसके बाद पुलिस द्वारा तुरंत कारवाई करते हुए बहारी चात्र अन्य के खिलाफ मामला दर्च किया गया है दरसल बुधवार को सेज यूनिवसिटी में एक बड़ा हाथसा टल गया सीनियर सिटी में बिजली का तार गिरने से दो करमचारी गंभीर घायल हो गए जिसके जुनकारी वहाँ के चात्र नेताओं को लग गई जिसके बाद चात्र नेता घटना को लेकर विरोध करने लगे और यूनिवसिटी करमचारी को मुआवजा देने की मांग करने लगे इस बेज गुरुवार के सुभा दुबारा चात्र नेता रवी चौधरी और कुणान पटवारी चात्रों को लेकर यूनिवसिटी में दाखिल हुए और स्टाफ के साथ धक्का मुकी शुरू कर दी हाला कि थानव रभारी आरडी कंदवा मौके पर मौचुद थे जिसके चलते कोई बड़ी घटा नहीं हो सकी कि अप्राद बंजीवत किया जा रहा है और निश्य तुप्शन के बर करवे की जाएगी जो बने जिसमें वहारी तत्व रवी चौधरी कुनाल पटवारी और बाकिना मुझे जयाद नहीं 20-20 बाहरी व्यक्तियों के साथ आये थे संस्था में और आखे कुछ ग्यापन देने की बात कर रहे थे यह रिन्नकागी डीन को बलाएए मैं डीन हूँ वहापर तो मैंसे कुछ जो बातें पूंची मैंने उनका जवाब दिया तो उनके मन माफिक नहीं था जल रहा है और हमारे सारे कर्मचारियों का ग्रोप मेडिक लें भी है यह सब बातें उनने बता ही तो उनने पची नहीं तो उनने मेरे उपर हमला करने की कोशिश की जुमाजट की टी आई साब मौके पे मौजूद थे क्योंगी प्रदर्शन की सूचना थी उनने बचाया नहीं बचाया होता तो पता नहीं कौन सी घटना की पुनावरत्ती होती तार कोई नहीं टूटा है सर और कोई नहीं टूटा है इस सथिटी अभी वहीं है आकाशी विजली है ऐसा प्रतीत होता है तार तो कोई नहीं टूटा तो उसके अप्सेश भी दिखते ऐसा कुछ भी नहीं है कल वाली घटना तो सेज विशिद्या लेके कर्मचारी के साथ वी थी यह तदा कथि छात्र नेता है, जे समझ नहीं आता है इसमें क्या तारता में है बताने कि इस मामले में जो बाहर छात्र हैं उन पर पहले भी आपराधिक मामले दर्ज हैं खास कर कुणाल पटवारी जो मध्य प्रदेश के कॉंग्रिसी वरिष्ट नेता के रिष्टदार बताये ज़ा रहे हैं अब देखना होगा कि पुलिस इस मामले पर क्या कारवाई करती है पंजाब के स्ट्र टीवी के लिए इन दौर से सचिन बहरानी की रिपोर्ट